आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले एक अपील, देश भर में 18 साल से अधिक आयु वर्ग के लिए सरकारी केंद्रों में निःशुल्क कोविड टीकाकरण अभियान जारी है। युवा श्रोताओं से आग्रह है कि टीका जरूर लगवाएँ और अन्य लोगों को भी इसके लिए प्रोत्साहित करें। जब तक आवश्यक न हो, घर से बाहर न निकलें और सुरक्षा के तीन सरल उपायों का पालन करें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, हाथ और चेहरा साफ रखें। कोविड संबंधी जानकारी और मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय helpline number zero double one two three nine seven eight zero four six और वन जीरो सेवन फाइव पर संपर्क करें। सबसे पहले मुख्य समाचार। राष्ट्रव्यापी टीकाकरण महाअभियान के तहत देश में अब तक छियासठ करोड़ तीस लाख से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए गए। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बुधनी में अट्ठानबे करोड़ से अधिक राशि के निर्माण कार्यों का किया लोकार्पण। ग्रामीण जल प्रदाय योजनाओं के लिए करीब दो हजार पांच सौ इक्कीस करोड़ रुपए की स्वीकृति जारी। और सीहोर और देवास जिलों के ग्रामीण इलाकों में हुआ फिट INDIA फ्रीडम रन का आयोजन। अब समाचार विस्तार से। राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के तहत देश में अब तक छियासठ करोड़ तीस लाख से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं। पिछले 24 घंटों में इक्यासी लाख से अधिक टीके लगाए गए। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि पिछले 24 घंटों में कोविड के सैंतालीस हजार बानवे नए मामलों की पुष्टि हुई है। इस समय देश में कोरोना संक्रमण के तीन लाख नवासी हजार पांच सौ तिरासी मामले हैं। इस दौरान पैंतीस हजार एक सौ इक्यासी मरीज स्वस्थ हुए हैं। देश में संक्रमण से स्वस्थ होने की दर सत्तानवे दशमलव चार आठ प्रतिशत और दैनिक संक्रमण दर दो दशमलव आठ शून्य प्रतिशत है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज बुधनी विकासखंड में सौ प्रतिशत टीकाकरण होने पर आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा है कि अभी खतरा टला नहीं है, इसलिए अभी भी सावधान रहना और मास्क लगाना जरूरी है। उन्होंने बुधनी में अट्ठानबे करोड़ से अधिक राशि के निर्माण कार्यों का लोकार्पण किया। प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी और सांसद रमाकांत भार्गव भी इस अवसर पर उपस्थित थे। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने इस अवसर पर विभिन्न योजनाओं के हितग्राहियों को हितलाभ सौंपा और कोविड नाइन्टीन काल में उत्कृष्ट कार्य करने वाले कर्मचारियों को प्रमाण पत्र भेंट कर सम्मानित किया। उन्होंने कहा कि हमें तीसरी लहर नहीं आने देना चाहिए, इसलिए उत्सव और पर्व संयम से मनाना है। उन्होंने बताया कि बुधनी के पास एक फूड प्रोसेसिंग कारखाना स्वीकृत हो रहा है, इससे रोजगार भी मिलेगा और गरीबों की तकलीफ भी दूर होगी। अगले वर्ष गणतंत्र दिवस के अवसर पर घोषित किए जाने वाले पद्म सम्मान, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री के लिए ऑनलाइन सिफारिश करने का सिलसिला जारी है। इस महीने की पंद्रह तारीख तक ऑनलाइन सिफारिश की जा सकती है। Padma awards portal Padma awards dot G O V dot I N पर केवल ऑनलाइन पद्म सम्मान के लिए नामांकन के जरिए सिफारिश की जा सकती है।
एक दिवसीय प्रवास पर आज टीकमगढ़ पहुंचे ऊर्जा मंत्री प्रद्युम्न सिंह तोमर ने बताया कि मध्यप्रदेश में बिजली कटौती नहीं होगी। कोयला खदानों में पानी भर जाने और मेंटेनेंस के कारण अभी चार पांच दिनों के लिए विद्युत कटौती की गई थी। हमारे टीकमगढ़ संवाददाता ने बताया कि श्री तोमर ने विभागीय कर्मचारियों अधिकारियों की बैठक के दौरान बिजली कटौती नहीं करने के निर्देश दिए। इसके पूर्व उन्होंने जिले के विभिन्न गांवों में पहुंचकर बिजली से संबंधित स्थिति का मौके पर निरीक्षण किया। श्रोताओं, अब समय है अमृत महोत्सव क्विज का। आजादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर हम अपने श्रोताओं के लिए एक क्विज यानी प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता चला रहे हैं। इसमें मध्य प्रदेश में स्वतंत्रता संग्राम, स्वतंत्रता सेनानियों, प्रदेश के इतिहास, भूगोल, पर्यटन स्थलों और अन्य घटनाओं से संबंधित एक प्रश्न हर बुधवार को पूछा जा रहा है। आप इस प्रश्न का उत्तर हमारे ईमेल आकाशवाणी समाचार quiz at Gmail dot com या हमारे WhatsApp number nine five eight double nine four double three five zero पर दे सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर एक बार फिर आपको बता देते हैं, nine five eight double nine four double three five zero पर दे सकते हैं। उत्तर के साथ प्रश्न का क्रमांक, अपना नाम, पूरा पता, मोबाइल नंबर और अपना एक फोटो जरूर भेजें। सही उत्तर देने वाले श्रोताओं में से भाग्यशाली विजेता का नाम अगले दिन गुरुवार शाम सात बजे प्रसारित होने वाले समाचारों में घोषित किया जाएगा। इसके साथ ही विजेता का नाम और फोटो आकाशवाणी समाचार के सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी साझा किया जाएगा। इस बार का सवाल है, केंद्रीय संग्रहालय गुजरी महल कहाँ स्थित है? समाचारों में वक्त है ब्रेक का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग द्वारा ग्रामीण जल प्रदाय योजनाओं के लिए करीब 2521 करोड़ रुपए की स्वीकृति जारी की गई है। राष्ट्रीय जल जीवन मिशन के अंतर्गत प्रदेश की समग्र ग्रामीण आबादी को घरेलू नल कनेक्शन से पेयजल की आपूर्ति के लिए लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग द्वारा जल संरचनाओं की स्थापना और विस्तार के लिए कार्य किए जा रहे हैं। स्वीकृत राशि में पैंतालीस जिलों की जल प्रदाय योजनाएं शामिल हैं। इन जिलों के लिए नवीन योजनाओं के साथ ही विभिन्न गांवों में पूर्व से निर्मित पेयजल अधोसंरचनाओं को नए सिरे से तैयार करने का काम भी किया जा रहा है। प्रदेश की ग्रामीण आबादी तक पेयजल की व्यवस्था चरणबद्ध तरीके से 2023 तक पूरा करने का लक्ष्य है। सीहोर के जिला नेहरू युवा केंद्र द्वारा आजादी के अमृत महोत्सव के तहत ग्राम बमुलिया में fit India freedom run two का आयोजन किया गया। गांव के स्कूल के विद्यार्थियों ने फिट INDIA का संदेश देते हुए दौड़ लगाई। बालक श्रेणी में आकाश और पीयूष, जबकि बालिका श्रेणी में मोनिका और दीक्षा विजेता बने। उधर देवास जिले के चिन्हित पचहत्तर गांवों में भी फिट INDIA फ्रीडम रन का आयोजन किया जा रहा है। आज नेहरू युवा केंद्र देवास द्वारा बागली विकासखंड के ग्राम पलासी में फिटनेस का डोज आधा घंटा रोज का संकल्प दिलाया गया।
प्रदेश में दो अलग अलग सड़क दुर्घटनाओं में सात लोगों की मौत हो गई और करीब उन्नीस लोग घायल हो गए। वहीं होशंगाबाद जिले के बाबई में आकाशीय बिजली गिरने से तीन लोगों की मौत हो गई। जानकारी के मुताबिक मंडला जिले में एक ट्राले और ऑटो की टक्कर में चार लोगों की मौत हो गई और दस लोग घायल हो गए हैं। दूसरी दुर्घटना धार जिले में हुई है। यहां ओमकारेश्वर दर्शन के लिए जा रहे श्रद्धालुओं की टैक्सी बदनावर के पास पलट जाने से तीन व्यक्तियों की मौत हो गई। इस दुर्घटना में नौ व्यक्ति घायल हुए हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इन दुर्घटनाओं पर दुख जताते हुए मंडला और धार जिलों के कलेक्टरों को प्रभावित परिवारों की आर्थिक सहायता के निर्देश भी दिए हैं। टोक्यो पैरालंपिक में आज नौवें दिन भारतीय खिलाड़ी निशानेबाजी, बैडमिंटन, केनोए स्प्रिंट, ताइक्वांडो और शॉटपुट स्पर्धाओं में अपना दमखम दिखा रहे हैं। केनोए स्प्रिंट हीट स्पर्धा में प्रदेश की प्राची यादव ने सेमीफाइनल में प्रवेश कर लिया है। पुरुषों के शॉटपुट के फाइनल में आज शाम अरविंद अपना दमखम दिखाएंगे। पदक तालिका में भारत दो स्वर्ण, पांच रजत और तीन कांस्य पदक सहित कुल दस पदकों के साथ पैंतीसवें स्थान पर है। चीन पहले, ब्रिटेन दूसरे और रूस पैरालंपिक कमेटी आरपीसी तीसरे स्थान पर है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। होशंगाबाद जिले के सिवनी मालवा विधानसभा क्षेत्र में आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आवली घाट में नर्मदा नदी पर बने नए ब्रिज का लोकार्पण किया। गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा कल खंडवा में जिले के पुलिस अधिकारियों की बैठक लेंगे। नीमच में कल ग्राम पंचायत भवरासा में आयुष आपके द्वार कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। इंदौर में महिलाओं के लिए शुरू की गई पिंक आई बस में आज महिला चालक के साथ परीक्षण किया गया। खरगोन जिले के नौ नगरीय निकायों में पौधरोपण के लिए स्थानों का चयन किया गया है। यहां आम लोग पौधा लगा सकते हैं। अशोकनगर कलेक्टर अभय वर्मा ने आज एक कार्यक्रम में बावन कोरोना वॉरियर्स का सम्मान किया। शिवपुरी में 11 सितंबर को आयोजित नेशनल लोक अदालत के आयोजन को लेकर आज एक बैठक की गई। गुना जिले के बेरोजगारों को निजी क्षेत्र में रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने के उद्देश्य से सात सितंबर को रोजगार मेला आयोजित किया जा रहा है। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। अंत में आप सभी से एक अपील, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।